हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। उम्मीद है साथियों आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि बिहार एसएससी सीजीएल फोर भर्ती आने वाली है, यानी सचिवालय सहायक असिस्टेंट सेक्शन अफसर की जो भर्ती आने वाली है, उसको लेकर के छात्रों के बीच काफ़ी डिमांड चल रही थी कि सर इसका जो पिछला कट ऑफ था वो क्या था, साथ ही साथ इसका सिलेबस क्या रहेगा प्रीलिम्स और मेंस का, उसको भी समझा दीजिए। तो देखिए हम लोग बेसिकली यहाँ पे बात करने वाले हैं पिछले कट ऑफ के आधार पे कि आखिर कट ऑफ किस आधार पे निकाली जाती है और ये क्या परसेंटाइल फिर से B S S C C G L four में भी लागू रहेगी। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब सी जी एल थ्री का रिजल्ट आया था प्रीलिम्स का, तो उस समय आपने ज़रूर सुना होगा, देखा होगा वीडियो के माध्यम से भी अलग अलग चैनल पे कि कुछ छात्र का ये कहना था कि हमारा स्कोर 120 था फिर भी मेरा नहीं हुआ, जबकि मेरे जान पहचान का ही एक है उसका 117 था, उसका हो गया। इसी तरीके से किसी का था कि 117 स्कोर था मेरा और नहीं हुआ, और किसी का 114 था उसका हो गया। तो आखिर ऐसा क्यों होता है कि आप ज़्यादा नंबर लाते हैं बावजूद उसके आप बाहर हो जाते हैं और आपसे कम नंबर लाने वाला सिलेक्शन लेके चला जाता है वहाँ पे। तो इसको भी हम लोग यहाँ पे आज बहुत ही अच्छे तरीके से समझने वाले हैं। और क्या सी जी एल फोर का परसेंटाइल आपका खेल बिगाड़ सकता है चौबीस में, तो किन किन बातों को लेकर यहाँ पे ध्यान रखना है, सारा चीज़ हम लोग समझने वाले हैं। अब देखिए इन चीज़ों को समझने के लिए हमने यहाँ पे परसेंटाइल का कैलकुलेशन करके सामने आपके रखा है ताकि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे समझाया जा सके। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम लोग सिलेबस देख लेते हैं और उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं कि कैसे परसेंटेज परसेंटाइल में और परसेंटेज में अंतर होता है और कैसे आप नंबर ज़्यादा लाते हैं फिर भी आपका सिलेक्शन नहीं होता है, कम वाले का हो जाता है। सिलेबस को समझने के लिए हमने यहाँ पे उठा लिया है नोटिफिकेशन सी जी एल थ्री वाला और इसी के माध्यम से हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। अ, सबसे नीचे आ जाते हैं हम लोग और सिलेबस की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे सिलेबस के बारे में दिया गया, परीक्षा का प्रकृति वस्तुनिष्ठ एम सी क्यू होता है। और यहाँ पे देखेंगे तो देखिए प्रीलिम्स में आपके पाँच गुना अभ्यर्थियों को मेंस के लिए चयन किया जाता है। देखिए सब्जेक्ट इसमें क्या क्या रहेंगे, सामान्य अध्ययन रहेगा आपका, सामान्य विज्ञान एवं गणित रहेगा, मानसिक क्षमता एवं रीजनिंग। तो यहाँ पे देखिए रीजनिंग का जो प्रश्नों की संख्या होती है पचास होता है, यहाँ पे इसके पचास होते हैं, पच्चीस मैथ और पच्चीस साइंस के, और यहाँ पे जीएस आपका पचास होता है, जनरल अवेयरनेस, ठीक है। तो यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे जिसमें पचास आपके सामान्य अध्ययन के रहेंगे, पचास विज्ञान और गणित मिला करके रहेंगे और पचास रीजनिंग का रहता है। और यहाँ पे एक सही उत्तर के लिए आपको चार अंक दिए जाते हैं और अगर गलत करते हैं तो एक अंक काट लिए जाते हैं। टोटल दो घंटे पंद्रह मिनट का यहाँ पे आपको टाइमिंग दिया रहता है। और प्रीलिम्स के एग्जाम में आप टेक्स्ट बुक लेके साथ में जा सकते हैं, तीन बुक अलाउड रहता है ले जाने के लिए।
तो उससे कोई खास फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन जो रूल है उसको हमने बता दिया आपको यहाँ पे। अब देखिए सामान्य अध्ययन में क्या रहेगा आपका, इसमें प्रश्नों का उद्देश्य रहेगा कि आसपास के वातावरण, सामान्य जानकारी, समाज में उनके अनुप्रयोग और युक्ता जांच की घटनाओं का प्रतिदिन। यहाँ पे करंट अफेयर्स भी रहेंगे और हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, खास करके पंचायती राज को ध्यान में रखिएगा। देखिए यहाँ पे समसामयिकी विषय इसमें रहेंगे, भारत के पड़ोसी के आसपास के हिस्ट्री, भूगोल, आर्थिक रहेगा। सामान्य गणित आपके यहाँ पर रहेंगे जो संख्या पद्धति रहेगा, इसमें एडवांस मैथ नहीं रहता है, बेसिक मैथ्स रहते हैं इसमें। और भौतिक यहाँ पर रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान से क्वेश्चंस रहते हैं। रीजनिंग में यहाँ पे देखेंगे तो सदस्यता, भिन्नता, स्थान, कल्पना, समस्या, समाधान, विश्लेषण, अवलोकन एवं साधारण अंकगणितीय शक्ति, तो यहाँ पे सिर्फ सभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सिलेबस है डिटेल में आप देख लीजिएगा, इसको हमने बता दिया किससे कितने प्रश्न आते हैं। अब बात करते हैं हम लोग जो परसेंटाइल है कैसे खेल बिगाड़ता है आपका। और देखिए एक और चीज़ यहाँ पे मैं बता दूँ पहले, परसेंटाइल समझने से पहले यहाँ पे कि कुछ लोगों का कन्फ्यूजन है, हमने हालांकि उसको बताया भी है, फिर भी उन लोगों का लगातार क्वेश्चन आता है कि एज कब से काउंट किया जाएगा। तो देखिए आपका मैक्सिमम एज जो है जनरल ये थर्टी सेवन, तो ये कब काउंट किया जाएगा, तो ये आपका रहेगा एक आठ दो हज़ार बाईस के अनुसार काउंट किया जाएगा, यानी एक आठ दो हज़ार बाईस। अभी जैसे आपका एज अगर सैंतीस से क्रॉस भी कर गया है, लेकिन अगर आप एक आठ दो हज़ार बाईस के अनुसार सैंतीस के अंदर में है तो बिल्कुल आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल इस फॉर्म को भर पाएंगे। और मिनिमम एज की बात करें तो ये आपका एक आठ दो हज़ार तेईस को काउंट किया जाएगा मिनिमम एज, यानी इस दिन आपको इक्कीस वर्ष कंप्लीट होने चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। और दूसरी चीज़ कि यहाँ पे अपीयरिंग को अलाउड नहीं किया जाता है। अब चलिए हम लोग परसेंटाइल को यहाँ पे समझते हैं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे कट ऑफ देख लेते हैं कि सी जी एल थ्री का जो कट ऑफ था वो कितना गया था। देखिए यहाँ पे क्या है, मुख्य परीक्षा हेतु चयनित अभ्यर्थियों का कोटिवार कट ऑफ परसेंटाइल निम्नता है। अब ये आप यहाँ पे देखेंगे कि अनारक्षित का कितना दिया गया है कट ऑफ, तो ninety nine point four six one और अनारक्षित महिला का ninety four point five seven, E W S का ninety eight point five nine, E W S female का यहाँ पे नाइन्टी पॉइंट थ्री सेवन, पिछड़ा वर्ग का निन्यानवे दशमलव जीरो छः, पिछड़ा वर्ग महिला का इक्यानवे दशमलव छः आठ, अत्यंत पिछड़ा वर्ग का ninety eight point three zero, अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला का यहाँ पे छियासी दशमलव तीन पाँच है, अनुसूचित जाति का नौ दस नौ तीन दशमलव चार है और इसी तरीके से यहाँ पे अन्य कैटेगरी का दिया गया है। अब यहाँ पे आप सोचेंगे कि क्या ये रिजल्ट निन्यानवे जो है यानी निन्यानवे प्रतिशत में है, तो नहीं। देखिए परसेंटाइल और प्रतिशत दोनों डिफरेंस है, इसलिए डिफरेंस है कि ये 150 में जो क्वेश्चन होते हैं तो यहाँ पे ये परसेंटाइल नहीं है। अब 99 परसेंटाइल का मतलब तो हो जाता है कि आपका क्वेश्चन, तो ये दूसरा अर्थ इसका हो जाएगा, लेकिन ये परसेंटाइल है। और परसेंटाइल कैसे निकाला जाता है और कैसे आप ज़्यादा अंक ला करके भी सिलेक्शन से बाहर हो सकते हैं, जबकि आपके कम नंबर लाने वाला भी आपसे वो सिलेक्शन लेके चला जाएगा, तो उसको भी यहाँ पे समझेंगे हम लोग। तो देखिए ये कट ऑफ परसेंटाइल में है, आइए इसको समझते हैं कि कैसे परसेंटाइल निकाला जाता है।
अब देखिए यहाँ पे परसेंटाइल को समझने के लिए हमने दो डेटा को लिया है। जाहिर सी बात है प्रीलिम्स में अभी काफ़ी स्टूडेंट अपीयर होंगे तो कम से कम पाँच से छः शिफ्ट हो ही जाएगा यहाँ पे। और जब शिफ्ट बढ़ता है तो होता क्या है कि जैसे मान चलिए शिफ्ट वन में कुछ इजी क्वेश्चंस आ गए तो यहाँ पे बेसिकली चीज़ है कि आपका स्कोर यहाँ पे इंक्रीज होगा, क्वेश्चन ज़्यादा सॉल्व होंगे और स्कोर भी ज़्यादा छात्र लाएंगे। और जो मान के चलिए अगला शिफ्ट हुआ तो तो यहाँ पे होता क्या है कि कोई शिफ्ट ईजी आ जाता है, कोई शिफ्ट हार्ड आ जाता है। तो हार्ड वाले में जाहिर सी बात है क्वेश्चन वहाँ पे कम अटैम्प्ट होंगे और ईजी शिफ्ट वाले में ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट होंगे। तो हमने यहाँ पे दो शिफ्ट के एग्जाम्पल लिए हैं और दोनों शिफ्ट से टॉप टेन को चुना है। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे मान सकते हैं। अब जैसे मान के चलिए यहाँ पे टॉप टेन शिफ्ट वन में हमने चुना है, जिसमें एक कैंडिडेट ए है, इनका एक सौ अट्ठाईस आया है, दूसरे का एक सौ पच्चीस आया है, एक सौ बाईस, एक सौ बीस, ऐसे करके एक सौ चौदह तक टॉप टेन आए हैं। और टॉप यहाँ पे शिफ्ट टू में देखेंगे कि यहाँ पे जो चौथा कैंडिडेट है टॉप वन का, शिफ्ट वन का, उसका फर्स्ट कैंडिडेट यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे टॉप वन में है, यानी कि इसके चौथे कैंडिडेट के बराबर यहाँ पे टॉप कर गया है। अब चूंकि यहाँ पे दस अगर मान के चलिए सिलेक्शन करना हो तो दस अगर सिलेक्शन करते हैं आप तो इस आधार पे तो शिफ्ट वन वाले ही ज़्यादा स्टूडेंट सिलेक्ट हो जाएंगे, जबकि शिफ्ट टू वाले भी एग्जाम दिए हैं और इनका क्वेश्चन हार्ड था, इस वजह से इनका मार्क्स कम आ गया। तो क्वेश्चन हार्ड होने की वजह से ये तो सीधे सीधे बाहर हो जाएंगे, लेकिन इसको इक्वल करने के लिए परसेंटाइल लागू किया जाता है। तो आइए उस परसेंटाइल को भी समझते हैं। अब देखिए परसेंटाइल निकालने का फॉर्मूला जो होता है, सबसे पहले हम यहाँ पे फार्मूला आपको बता दें कि परसेंटाइल कैसे निकलता है। तो इसका परसेंटाइल निकालने का तरीका होता है total number of students behind you, यानी कि आपका जो स्कोर आया है तो आपसे नीचे कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो आपसे कम स्कोर लाए हैं, उसकी संख्या बटे यहाँ पे टोटल कितने छात्र अपीयर हुए हैं एग्जाम में उसका, और गुणे में क्या करेंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे टॉप शिफ्ट वन का, शिफ्ट वन का हम लोग यहाँ पे अगर निकालें तो शिफ्ट वन में पहले कैंडिडेट का स्कोर कितना है एक सौ अट्ठाईस, तो इनसे नीचे स्कोर लाने वाले कितने हैं तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है, यानी इनका परसेंटाइल निकालेंगे तो हंड्रेड, इनसे नीचे कितने हैं तो हंड्रेड छात्र हैं, टोटल अपीयर कितने हुए थे तो हंड्रेड गुने क्या कर देंगे तो हंड्रेड, यानी इनका परसेंटाइल कितना आ गया हंड्रेड, यानी अपने शिफ्ट के ये टॉप स्टूडेंट हैं। दूसरे का इसी तरीके से कितना आ जाएगा तो नाइन्टी नाइन इनसे नीचे है तो नाइन्टी नाइन बटा हंड्रेड गुने हंड्रेड, तो यहाँ पर परसेंटाइल इनका कितना आ जाएगा नाइन्टी नाइन। इसी तरीके से यहाँ पे नीचे आएंगे तो इनका ninety eight, ninety seven, ninety six, ninety five, ninety four, ninety one तक यहाँ पे टॉप टेन का परसेंटाइल बन रहा है। दूसरे शिफ्ट का इसी तरीके से देखेंगे तो जो एक सौ बीस स्कोर आया है के स्टूडेंट का, इनसे नीचे कितना स्टूडेंट है तो हंड्रेड स्टूडेंट है, तो हंड्रेड स्टूडेंट इनसे नीचे हो गए, बट्टे में टोटल कितना है तो टोटल हंड्रेड स्टूडेंट अपीयर हुए थे गुने हंड्रेड, यानी कि शिफ्ट टू का जो पर्सन टॉप स्टूडेंट है वो वन ट्वेंटी मार्क्स वाला है। अब यहाँ पे परसेंटाइल देखेंगे तो दोनों का इक्वल हो गया, ए स्टूडेंट और के स्टूडेंट यानी दोनों बराबर हैं, मेरिट में दोनों बराबर है, लेकिन स्कोर देखेंगे दोनों का तो एक का एक सौ अट्ठाईस है जबकि दूसरे का एक सौ बीस है। तो यहाँ पे आप कैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे आठ मार्क्स का अंतर हो गया, लेकिन आठ मार्क्स का अंतर होने के बावजूद दोनों का मेरिट देखेंगे तो सेम है। और इसी तरीके से यहाँ पे देखेंगे तो शिफ्ट टू में निन्यानवे, अंठानवे, संतानवे वाले यहाँ पे स्कोर आ गए। अब होता क्या है कि यहाँ पे मान चलिए कि दस कैंडिडेट का सिलेक्शन करना है, तो अगर मार्क्स के आधार पर करते तो शिफ्ट वन वाले ही ज़्यादा चले जाते। तो इनकी क्या गलती है शिफ्ट टू वाली की कि इनका हार्ड क्वेश्चन आ गया तो स्कोर कम आ गया, तो इसको इक्वल करने के लिए परसेंटाइल लागू किया गया। अब यहाँ पे हमको दस सिलेक्शन करना है तो क्या करेंगे, जो 95 परसेंटाइल है यानी मिनिमम कट ऑफ हम लोग 95 परसेंट रखते हैं, 95 परसेंटाइल का। तो कितने स्टूडेंट यहाँ से आते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, यानी हमको 96 कट ऑफ यहाँ पे रखना होगा। 96 रखेंगे तो यहाँ पे मिनिमम 118 वाला का सिलेक्शन हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे 96 रखेंगे तो मिनिमम 116 वाला का सिलेक्शन हो जाएगा, यानी यहाँ का 118 मार्क्स यहाँ के 116 मार्क्स के बराबर हो गया। और इसी तरीके से यहाँ पे 128 मार्क्स यहाँ पे 120 मार्क्स के बराबर हो गया। तो यही कारण होता है सी जी एल थ्री में भी आपने देखा होगा कि कुछ छात्रों के ज़्यादा मार्क्स था, लेकिन हो सकता है कि वो ईजी शिफ्ट वाले में हो, इस वजह से हार्ड शिफ्ट वाले उनको बीट कर गए और कम नंबर ला करके सिलेक्शन ले लिए। तो आपको ये करना है कि एग्जाम में कभी भी सी जी एल फोर का जो एग्जाम होगा, सिलेबस को अच्छे से हमने बता दिया है, देख लीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए और अपना मैक्सिमम दे के आना है। आपको ये नहीं सोचना है कि 115 करके आ गए हैं तो सिलेक्शन हो ही जाएगा या नहीं होगा, वो डिपेंड करेगा कि आपके शिफ्ट और आने वाले शिफ्ट में क्या लेवल रहता है क्वेश्चन का। तो इसलिए आपको मैक्सिमम देना है, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट क्वेश्चन कोई नहीं बता पाएगा कि आप 110 कर दीजिए सेफ हो जाएंगे, लेकिन एक लिमिट होता है, आप 115 से 20 के बीच में अगर क्वेश्चन करके आते हैं तो कैसा भी शिफ्ट हो आपका प्रीलिम्स यहाँ पे 100% श्योर है कि क्लियर हो जाएगा। उम्मीद है कि आप लोग परसेंटाइल को अच्छे से समझ गए होंगे और यही परसेंटाइल का तरीका सेकेंड इंटर लेवल में भी लागू होगा। तो इसको अच्छे से आप लोग देख लीजिए और कोई क्वेरी है तो कमेंट कर सकते हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं। फिर मिलेंगे नए अपडेट में। धन्यवाद।